चलें जी, वीडियो लेक्चर आपको देने लगी हूँ चैप्टर नंबर 9 पे कि कहाँ पता लगेगा कि जी क्वेश्चन को देख के कैसे पता लगेगा कि आपने कौन सा मेथड अप्लाई करना है। मैंने 9 चैप्टर में आपके पास है एक सेपरेबल ऑफ वेरिएबल, ठीक है जी, एक मेथड मेरे पास है सेपरेबल ऑफ वेरिएबल, दूसरा मेथड मेरे पास है method to solve homogeneous equation, और तीसरा मेरे पास होता है सॉल्व बाय इंटीग्रेटिंग फैक्टर, ठीक है जी, और चौथा मेरे पास है बर्नौली इक्वेशन। ये चार चीज़ें हैं मेरे पास। एक सेकेंड वेट कीजिएगा। चलें जी, ये चार मेथड्स हैं मेरे पास, separation of variable, method to solve the homogeneous equation, solve by integrating factor और बर्नौली इक्वेशन। अगर उसने आपको क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन दिया है और ऊपर लिख दिया है solve by method of homogeneous, फिर तो कोई मसला ही नहीं है, आपको पता है कौन सा मेथड लगाना है, होमोजीनियस। अगर उसने लिख दिया है जी सॉल्व बाय इंटीग्रेटिंग फैक्टर, फिर भी कोई मसला नहीं है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर से सॉल्व करने का क्या मेथड है कि चेक कर लो वो एग्जैक्ट है या नहीं। अगर एग्जैक्ट नहीं होती तो उसे आपने क्या बना लेना है, एग्जैक्ट बना लेना है, ठीक है जी। अगर उसने लिख दिया है जी solve the Bernoulli equation, Bernoulli equation क्या है? बर्नौली इक्वेशन मेरे पास कुछ इस तरह की होती है कि डेरिवेटिव हो, साथ कोई एक्स का फंक्शन हो, और इस साइड पे मेरे पास क्यू ऑफ एक्स और वाई की कोई पावर हो। वाई की पावर ज़ीरो भी हो सकती है, वाई की पावर ज़ीरो का मतलब क्या है, वन, तो यहाँ पे क्या रह जाएगा खाली क्यू ऑफ एक्स। मैं ये नहीं कह रही कि हमेशा ज़ीरो होगी, ज़ीरो भी हो सकती है, ठीक है। ये मेरे पास बर्नौली इक्वेशन होती है। इसमें ये जो लिखा होता है साइन के साथ, साइन के साथ जो लिखा होता है वो मेरा आ जाता है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। एक्स वेरिएबल में है तो इंटीग्रेट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है जी। ये बर्नौली इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका है। अगर उसने ये चीज़ें लिख दी हैं फिर तो आपको वाज़ेह है कि जी आपने ये लगाना है। अगर उसने नहीं लिखी तो सबसे पहले आपने देखना है कि आप अपना वाई और एक्स अलग अलग कर सकते हो। अब क्या मतलब है इस बात का कि जी हम अलग अलग कर सकते हैं कि नहीं।
ये मैं एक क्वेश्चन लिख रही हूँ, मेरे पास है एक्स ई की power x square plus y into d x is equal to y d y. आपने देखना है कि मैं वाई वाली अलग और एक्स वाली अलग कर सकती हूँ। अगर कर सकते हैं तो कर लें, अगर कर सकते हैं तो उस मेथड को कहते हैं सेपरेशन ऑफ वेरिएबल। ठीक है जी, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल। सेपरेशन का मतलब ही ये है कि अलग अलग कर लो वाई और एक्स को, अगर आप कर सकते हो तो कर लो। चलें जी, ये मेरे पास लिखा हुआ है ई एक्स का स्क्वायर ऐसे, ये ई की पावर में है, ई के ऊपर पावर एक्स स्क्वायर भी है, ई के ऊपर पावर वाई भी है, मैंने अलग अलग कर लिया, ई के ऊपर पावर एक्स स्क्वायर भी है, ई के ऊपर पावर वाई भी है, into d x is equal to y d y. अब देखो ये मेरी सारी एक्स में है, ये वाई में आ रही है, इसको मैं अगर इधर ले आऊँ क्या हो जाएगा, वाई ओवर ई की power y d y is equal to x square, sorry x है, ई की power x square d x. ठीक है जी, एक्स वाली अलग हो गई, वाई वाली अलग हो गई, आगे आपने इसको क्या कर देना है, इंटीग्रेट। ये मेरे पास आ रहा है एक्स ई एक्स का स्क्वायर डी एक्स, ये मेरे पास आ जाएगा वाई, ई की पावर वाई है, ऊपर जाएगी तो क्या हो जाएगी, ई की power minus y d y. अब इसको इंटीग्रेट कर लो। इंटीग्रेट कैसे करते हैं, ये दो फंक्शंस हैं, इसके ऊपर बाई पार्ट्स नहीं लगाने लग जाना आपने, इसको पहले देखो ज़रा ध्यान से। ये मेरे पास लिखा हुआ है ई एक्स का स्क्वायर, इसका अगर मैं आगे डेरिवेटिव मौजूद हो तो मैं इसको इंटीग्रेट कर सकती हूँ। इंटीग्रेट करते ही सिर्फ उस वक्त है जब आपके पास आगे डेरिवेटिव मौजूद हो। देखो आपने अगर इंटीग्रेट करना है एक्स को, एक्स का आगे डेरिवेटिव क्या है, डी एक्स, या ऐसे कह लो एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन। वन मेरे पास यहाँ पड़ा है, यहाँ पे वन मौजूद है, वन हर जगह होता है, इसका आगे डेरिवेटिव है तो फिर मैंने पावर में एक ऐड करना है और जो आंसर बनेगा उससे डिवाइड। यहाँ मैं लिखती हूँ cos minus three x sine x d x, power छोड़ के देखनी है कॉस का आगे डेरिवेटिव है, कॉस का डेरिवेटिव होता है माइनस साइन, माइनस मिस था, माइनस से मल्टीप्लाई भी कर दिया, माइनस से डिवाइड भी कर दिया, आगे डेरिवेटिव है तो इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट कैसे करते हैं, पावर में एक ऐड करके उससे डिवाइड, पावर में एक ऐड करें, माइनस थ्री में एक ऐड किया, माइनस टू, माइनस टू बना, माइनस टू से डिवाइड, ये माइनस माइनस से कट जाएगा तो ये मेरे पास आ गया cos minus two x. Power को पॉजिटिव कैसे करते हैं, वन ओवर करके, और वन ओवर कॉज क्या होता है, सीकेंट्स के। ठीक है जी, डिफ्रेंशिएट इंटीग्रेट सॉरी करते ही उस वक्त है जब आपके पास आगे डेरिवेटिव मौजूद हो। अब अगर मैंने इसको इंटीग्रेट करना है, देखो इसका डेरिवेटिव मौजूद है आगे कि नहीं, मेरे पास लिखा हुआ है ई एक्स का स्क्वायर, ई ई के फॉर्म में जब भी आपके पास फंक्शन आता है उसका डेरिवेटिव वो खुद ही होता है। मैं लिख देती हूँ ई की पावर सेवन एक्स, ठीक है? इस ई की पावर सेवन एक्स, इसका डेरिवेटिव क्या है? ई की पावर सेवन एक्स ही है। फिर आगे आपने इसका डेरिवेटिव लेना है, ठीक है? आगे इस सेवन एक्स का डेरिवेटिव लेना है एक्स के लिहाज से। इसी तरह इंटीग्रेशन है, ई की पावर सेवन एक्स की इंटीग्रेशन ई की पावर सेवन एक्स ही है, लेकिन शर्त क्या है कि उसका आगे डेरिवेटिव मौजूद हो, ठीक है? अब यहाँ मेरे पास लिखा हुआ है ई की पावर एक्स का स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव मैंने देखना आगे पड़ा है कि नहीं। ई की पावर एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव ई की पावर एक्स स्क्वायर ही होता है। आगे मुझे इसका डेरिवेटिव देखना है, इसका डेरिवेटिव आगे मेरे पास पड़ा है कि नहीं। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? पावर पहले, पावर में से एक माइनस करके, और पावर छोड़ के जब मैं बेस का डेरिवेटिव लूँगी वो क्या हो जाएगा? वन। तो आप देखो ये मेरे पास है, यहाँ पे ई की पावर एक्स स्क्वायर भी लिखा हुआ है, एक्स भी लिखा हुआ है, क्या मिस है? टू मिस है। तो यहाँ पे आपने सिंपली क्या करना है जी, टू से मल्टीप्लाई भी कर देना और टू से डिवाइड भी कर देना। टू से मल्टीप्लाई भी कर दिया, टू से डिवाइड भी कर दिया। ये मेरे पास बन जाएगा ई एक्स का square two x d x, arrange कर लिया ना, और यहाँ पे आ गया वन ओवर टू, ठीक है जी। आगे डेरिवेटिव है तो ई की पावर एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन क्या होती है, मैंने आपको बताया ई की पावर में कुछ भी लिखा हो उसकी इंटीग्रेशन भी वही है, उसकी डेरिवेशन भी वही है। आगे आपने इसका देखना होता है और ये ये वाला टू साथ वैसे, ठीक है। मैं फिर बताती चलूँ कि यहाँ पे बाई पार्ट्स नहीं लगाने बैठ जाना, इसका देखो आगे डेरिवेटिव पड़ा हुआ है तो उसको इंटीग्रेट कर दो। ये मेरे पास आ रहा है वाई ई की पावर माइनस वाई, यहाँ बाई पार्ट्स लगेगा। ये आपका फर्स्ट फंक्शन, ये आपका सेकंड फंक्शन, इस पर बाई पार्ट्स लगा लो, ठीक है। अब मैंने सेपरेशन ऑफ वेरिएबल कहाँ लगाना है, जहाँ मैं वाई और एक्स को अलग अलग कर सकती हूँ, जहाँ मैं उसको अलग अलग नहीं कर सकती, जहाँ मैं वाई और एक्स को अलग अलग नहीं कर सकती। एक तो तरीका यह है जहाँ आप वाई और एक्स अलग अलग नहीं कर सकते उसको सॉल्व कर लो इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स। कोई भी सवाल आ जाए उसको सॉल्व कर लो इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स, ठीक है। ये मैंने लिखा x square minus three y square d x plus two x y into d y. ये देखो ये मेरे पास थ्री वाई के स्क्वायर के साथ भी डी एक्स आ रहा है, एक्स स्क्वायर के साथ भी डी एक्स आ रहा है, यहाँ एक्स मौजूद है, मैं वाई और एक्स को अलग अलग नहीं कर सकती, ठीक है। वाई और एक्स को मैं अलग अलग नहीं कर सकती। कैसे मुझे पता लगा, आप कोशिश करके देख लें। ये मैंने लिखा एक्स स्क्वायर डी एक्स, ये मैंने लिखा minus three y square d x, ये आ रहा है, इसको दूसरी तरफ ले जाऊँ ये आ जाएगा minus two x y d y. इस एक्स को ये यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर ले आऊँ, चलो जी डिवाइड हो गया।
ठीक है, यहाँ मेरे पास रह गया टू वाई डी वाई ये तो बन गई सारी वाई वाली। यहाँ पे सारी क्या बननी चाहिए? एक्स वाली। ये इसके नीचे भी है। X square d x over x minus three y square over x. ठीक है, ये कट जाएगा। ये मेरे पास एक्स वाली आ गई, यहाँ पे मेरे पास वाई वाली है। ये देखो, ये आपके पास मिक्स में आ रही है। ठीक है, मैं एक्स और वाई को अलग अलग कर ही नहीं सकती इस सवाल में। तो जब मैं अलग अलग नहीं कर सकती, एक तो तरीका ये है कि आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर लगा लो। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है? एम का derivative with respect to y, N का derivative with respect to x. अगर इक्वल है तो एग्जैक्ट, अगर इक्वल नहीं है तो फिर नॉन एग्जैक्ट, फिर नॉन एग्जैक्ट तो एग्जैक्ट बनाना पड़ता है। ठीक है, ये मेरे पास एम होता है डी एक्स के साथ वाला, ये मेरे पास एन होता है। एम का डेरिवेटिव लेना है with respect to y, minus six y आ जाएगा। पावर पहले, पावर में से एक माइनस किया, पावर पहले आएगी तो थ्री ये है और टू पहले आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स वाई हो गया। पावर छोड़ के जब मैं इस वाई का डेरिवेटिव लूँगी तो क्या हो जाएगा? वन। अब एन का डेरिवेटिव लेना है मैंने विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास? टू वाई। क्या ये बराबर आ रहे हैं? नहीं। अगर बराबर नहीं आ रहे तो फिर आपने क्या करना है? M y minus n x over n करें तो आंसर आपके पास एक्स का फंक्शन बनना चाहिए। N x minus m y over m करें तो आंसर आपके पास क्यू का फंक्शन, सॉरी वाई का फंक्शन बनना चाहिए। ठीक है, एम वाई का मतलब है एम का derivative with respect to y, N x का मतलब है एन का derivative with respect to x. और ये जो एन लिखा है ना, ये आपका ये है, इसकी जगह आपने ये नहीं पुट कर देना अपना एन एक्स, ये पुट करना है। ये मेरे पास आ गया two x y minus minus plus six two ज़ार एट वाई, साइन आता है बड़ी वैल्यू का ओवर टू एक्स वाई, ये वाई वाई से कट गया, टू वन ज़ार टू टू फोर ज़ार एट, ये मेरे पास आ गया माइनस फोर ओवर एक्स। अब आप देख रहे हो आंसर मेरे पास एक्स का फंक्शन आ रहा है, तो बस आपने उसको इंटीग्रेट कर देना है, e minus four x d x, four constant है बाहर चला गया, one over x d x. One over x की इंटीग्रेशन क्या होती है आपके पास? Log of x, power log से पहले लिखी हो तो ऊपर चली जाएगी, ये लॉग और ई एंटी होते हैं, कैंसिल हो गया, मेरे पास क्या रह गया? एक्स की पावर माइनस फोर, ये मेरे पास आ गया वन ओवर एक्स की पावर फोर। ठीक है, उसके बाद जो आपके पास इंटीग्रेटिंग फैक्टर आता है उससे आपने अपनी पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देना है, गिवन इक्वेशन को। गिवन इक्वेशन को मैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करूँगी तो मेरे पास क्या बन जाएगा? X square minus three y square, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है? वन ओवर एक्स की पावर फोर से, और प्लस टू एक्स वाई इसको मल्टीप्लाई कर दिया वन ओवर एक्स की पावर फोर से, यहाँ डी वाई था, ये कट गया, यहाँ पे एक पावर ऊपर है चार नीचे है, तो जब कैंसिल होगी एक तो कितनी रह जाएंगी? तीन, और यहाँ पे मेरे पास दो ऊपर हैं चार नीचे हैं, दो नीचे आ जाएंगी, ये आ गया three y square over x square into d x, ठीक है, कर दिया। अब आपने लिखनी है, इंटीग्रेट करना ना एम को with respect to y, sorry M को with respect to x plus N की वो टर्म्स लिखनी है जो एक्स से फ्री हों। क्या मतलब है इस बात का कि उसमें एक्स शामिल ना हो। ये आपका एम है, ये आपका एन है। एन में क्या कोई टर्म ऐसी है जिसमें एक्स शामिल ना हो? ये एक ही टर्म है और उसमें एक्स शामिल हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे तो मेरे पास कोई भी टर्म नहीं बच रही, नील। नील का मतलब होता है कुछ भी नहीं है। ये मेरे पास आ गया one over x square minus three y square over x square into d x. X की पावर माइनस टू हो जाएगी, ऊपर जाएगी तो minus three y square x की power minus two d x. Integrate कर दें, एक्स की power minus two d x minus three y square x की power minus two d x. अब आपने याद रखना है कि मैं एक्स के हिसाब से इंटीग्रेट कर रही हूँ, पावर छोड़ के देखो आगे डेरिवेटिव है, पावर में एक ऐड किया, जो आंसर बनेगा उससे divide. Minus three y square constant है, इसकी इंटीग्रेशन आपने अभी की है। ये आ गया एक्स की power minus one over minus one minus three y square x की power minus one over minus one, ठीक है, पावर में एक ऐड करना है और उससे डिवाइड। ये आ गया माइनस, ये माइनस मैंने यहाँ लिख लिया, ठीक है। एक्स की पावर माइनस वन है तो पावर को पॉजिटिव कैसे करते हैं, इस तरह से। ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, plus three y square, power को पॉजिटिव कैसे करना है, ठीक है, नीचे ले जाएं और यहाँ पे साथ आपका क्या आ जाएगा, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। ये सॉल्व हो गया। अब आप देखो ये मैंने 9.3 का क्वेश्चन किया है, 9.3 का ये मैंने क्वेश्चन नंबर 3 किया है। 9.3 तो आपकी होमोजीनियस वाली थी, ठीक है, तो हो गई एग्जैक्ट और नॉन एग्जैक्ट से। कोई भी क्वेश्चन उठा लो उसको एग्जैक्ट और नॉन एग्जैक्ट से कर लो, हो जाएगा, कोई भी उठा लो, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं एग्जैक्ट नॉन एग्जैक्ट चेक करना, उस, अगर नॉन एग्जैक्ट आ जाए तो उसको दोबारा एग्जैक्ट बनाना वो मुश्किल काम है, तो हमें पता होना चाहिए जी होमोजीनियस मेथड कहाँ लगेगा, तो उसका तरीका देख लें। होमोजीनियस मेथड कब आपने लगा सकते हैं, आप कब लगा सकते हैं, आपने एक्स की जगह पुट करना है टी एक्स अपने सवाल में, वाई की जगह पुट करना है टी वाई, एक्स की जगह पुट करना है टी एक्स, वाई की जगह पुट करना है टी वाई। अगर ये पुट करने से आपके पास वापस कुछ इस तरह की चीज़ आ रही है, ये मैंने क्या लिखा, मतलब टी की कोई पावर मैं कॉमन कर लूँ तो अंदर मेरे पास जो बचे टर्म वो एक्स और वाई का ही फंक्शन हो, तो आप मेथड होमोजीनियस लगा सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं लगा सकते, ठीक है। अब जो मैंने अभी क्वेश्चन किया था उसको चेक कर लेते हैं। एक्स की जगह क्या लगाना है मैंने, टी एक्स, ऊपर स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर, माइनस थ्री वाई की जगह क्या लगाना है, टी वाई, ऊपर स्क्वायर है तो इन दोनों का क्या आ गया, स्क्वायर। इस टर्म को मैंने अलग चेक करना है, इसको अलग चेक करना है, ठीक है। एक्स की जगह टी एक्स, वाई की जगह टी वाई, क्या कॉमन आ रहा है, टी स्क्वायर कॉमन आ रहा है, अंदर मेरे पास बचेगा x square minus three y square, यहाँ से टी स्क्वायर हो जाएगा, अंदर मेरे पास बचा टू एक्स वाई, तो ये वापस मेरे पास यही वाला फंक्शन आ रहा है। इसमें एक्स भी शामिल है, वाई भी शामिल है, इसका मतलब है ये फंक्शन है एक्स वाई का। इसमें एक्स भी शामिल है, वाई भी शामिल है, इसका मतलब है ये फंक्शन है एक्स वाई का। और आप देखो कि ये आपके पास इस तरह की फॉर्म बन रही है, इसका मतलब इसको मैं होमोजीनियस मेथड से भी सॉल्व कर सकती हूँ। और होमोजीनियस मेथड क्या होता है, वाई की जगह पुट कर देना वी एक्स, ठीक है। ये आपका टोटल सारा 9 चैप्टर है। और इसमें अब एक क्वेश्चन वो कराती हूँ जो आपके पास होमोजीनियस नहीं होता। हम्म, ढूंढ लेने दें ज़रा मुझे। मैं फिर बताती चलूँ, एक तो तरीका यह है कि आपके पास कोई भी क्वेश्चन आया उसको इंटीग्रेटिंग फैक्टर से सॉल्व कर लो, कोई भी आया, अगर एग्जैक्ट है तो बहुत अच्छी बात है, अगर एग्जैक्ट नहीं है तो उसको एग्जैक्ट बनाना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं नहीं जी हमें ये वाला मेथड आसान लगता है हम इससे क्यों ना करें, तो उससे पहले आपको चेक करना है कि होमोजीनियस है कि नहीं। और होमोजीनियस चेक कैसे करते हैं वो मैंने यहाँ बता दिया आपको कैसे चेक करते हैं। अब चेक कर लो, वाई की जगह पुट करना है टी वाई, एक्स की जगह पुट करना है टी एक्स, वाई की जगह पुट करना है टी वाई। वाई के ऊपर स्क्वायर है तो इस पर भी स्क्वायर आ जाएगा, इस पर भी। अब देखें कॉमन क्या आ रहा है इसमें से, टी, टी कॉमन कर लिया, अंदर मेरे पास बचा थ्री वाई प्लस फोर, ये टी कॉमन कर लिया मैंने, बाकी क्या रह गया X T square Y square, ये टी वैसी। अब देखो इसमें वाई भी शामिल है, एक्स भी शामिल है, टी भी शामिल है, ये तो मेरे पास बन गया फंक्शन टी एक्स वाई का। दूसरे लफ्ज़ों में आप कह लो कि ये वापस आपके पास ये वाला आना चाहिए, क्या आया नहीं आया, तो ये होमोजीनियस नहीं है, फिर आपको इसको लाजमी इंटीग्रेटिंग फैक्टर से सॉल्व करना पड़ेगा, एंड दैट्स ऑल।